दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं teen patti रियल कैश के ऊपर। मुझे ऐसा लगता है ये वीडियो वो देखना ज़्यादा पसंद करेंगे जो teen patti रियल कैश ऐसे गेम्स में हार चुके होंगे या फिर जिनका बहुत ज़्यादा मन कर रहा होगा पैसा कमाने का, जो गेम के ज़रिए ज़्यादा पैसा कमाना चाहते होंगे। ये हम भी बहुत अच्छे से जानते हैं दोस्तों कि जो रियल कैश गेम्स नहीं होते वहाँ पे एडवर्टीजमेंट के ज़रिए पैसा कमाया जा सकता है, जो कि प्ले स्टोर पर आप डाल सकते हो, जो कि बिल्कुल लीगल है। लेकिन जब रियल कैश की बात आती है, जहां पे गैम्बलिंग, बेटिंग ऐसी चीज़ें आ जाती है, वहां पे इनकम का चांसेस ज़्यादा होता है, लेकिन वो एक तरफ से इलीगल हो जाता है, आप उसे प्ले स्टोर पे पब्लिश नहीं कर सकते। बट स्टिल बहुत सारे तरीके हैं जिससे आप यूजर्स को ला सकते हो, ठीक है। खैर इस पे यूजर्स कैसे लाना है उसके बारे में बात नहीं करने वाले। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रियल कैश teen patti गेम का Development Cost क्या रहेगा, उसमें फीचर्स क्या रहेंगे, उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट की नीड पड़ेगी। डॉक्यूमेंट की नीड क्या पड़ेगी ये मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। देखो दोस्तों, अगर आप एक गेम बनाने जा रहे हो, स्टार्टिंग का फेस है, ज़्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब गेम डेवलप हो रहा होता है, आपने लॉन्च भी कर दिया, स्टिल आपके पास कम यूजर्स हैं, छोटा मोटा ट्रांजेक्शन हो रहा है, तो चांसेस कम है कि आपको कुछ प्रॉब्लम होगी, मतलब वहां पे कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती है। जब आपके ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स होते हैं, बड़े बड़े ट्रांजेक्शन्स, जब ट्रांजेक्शन होता है तब प्रॉब्लम होती है, तब चांसेस ज़्यादा हैं कि आप प्रॉब्लम में फंसोगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको थोड़ा पहले से प्रिपेयर रहना है, डोंट वरी, उसके लिए भी हम हेल्प करते हैं। जब देखो सिंपल सीधी बात है, लीगली जाओ। अगर आप गेम डेवलप कर रहे हो और वहाँ पर आप अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हो तो लीगली जाना ज़्यादा बेटर रहता है। वो क्या प्रोसेस वगैरह रहता है वो आपको मैं बता दूंगा जब डेवलपमेंट के ऊपर आप आओगे तब, ठीक है। खैर अभी बात करते हैं उसका Development Cost क्या होता है। Development Cost भी बताने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि दो तरीके के, two types of real cash teen patti games रहते हैं, ठीक है। एक वो होता है जहां पे टूर्नामेंट्स टाइप ऐप हो गया, जहां पे क्या हो रहा है कि देखो इस टाइप के गेम्स में यूजर्स का ट्रस्ट आप जीत सकते हो। जहां पे एक एप्लीकेशन आपने बनाया, यूजर आके वहां पे कॉन्टेस्ट क्रिएट कर रहा है, बाकी के अदर यूजर्स उसको ज्वाइन कर रहे हैं, और जो रियल कैश वाला नहीं है teen patti, मतलब जो प्ले स्टोर पे है जिसमें रियल कैश नहीं है, बिल्कुल वो लाइव स्टैम्प प्ले स्टोर पे चल रहा है, वहां पे जाके उस गेम में वो लोग खेलते हैं, क्योंकि उनको ट्रस्ट रहता है कि वहां पे कुछ उनके साथ बॉट्स वगैरह सिस्टम ऐसा कुछ फ्रॉड नहीं होगा, तो वहां पे वो खेलते हैं और जो जीतता है वो स्क्रीनशॉट अपलोड करता है वो आपके एप्लीकेशन में जो आपने बनाया टूर्नामेंट वाला, और वहां जो भी जो भी जीता उसको आप पेमेंट पे कर देते हो, ठीक है। तो ये वाला प्रोसेस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन ट्रस्टेबल है, लोगों को ज़्यादा ट्रस्ट रहता है इस टाइप के एप्लीकेशन के ऊपर। और एक होता है उस टाइप का जिसमें जो आपने एक ऐप बनाया, जो आपने गेम बनाया, उसके अंदर डायरेक्टली लोग प्ले कर रहे होते हैं, रियल प्लेयर से भी प्लस बॉट से भी, ठीक है। बॉट्स यानी अगर आपके एप्लीकेशन में स्टार्टिंग में हमें भी पता है ज़्यादा यूजर्स नहीं होंगे, तो वहां पे अगर कोई यूजर किसी टाइम प्ले करने आ रहा है तो वो किसी बॉट के साथ खेले, ना कि वो वापस चला जाए। उसने अमाउंट ऐड किया, वो बॉट के साथ खेला और वो वहां पे चांसेस, देखो पर वहां पे चांसेस ज्यादा रहते हैं बॉट जीतेगा, पर अगर आप चाहते हो कि आपका प्लेयर भी फायदा उठाए आपके गेम का, तो थोड़ा बहुत फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का रेशियो रखो तो ज्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है। अब इसको कॉस्ट के बारे में, मतलब इसका Development Cost क्या आएगा ये समझते हैं। Development Cost बताने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं इसमें सिर्फ teen patti की बात कर रहा हूं। जब हम teen patti के बारे में बात करते हैं, teen patti real cash game development के बारे में, तो हमारे दिमाग में यह भी आता है कि यार इस गेम में कितने गेम्स होंगे, है ना। उसमें भी बहुत सारे टाइप्स रहते हैं, अंदर बाहर हो गया, ड्रैगन वर्सेस टाइगर हो गया, teen patti रम्मी, कितने सारे गेम्स होंगे। मैं इस वीडियो में सिर्फ teen patti की बात कर रहा हूं, क्योंकि अगर आप मल्टीपल गेम्स इंप्लीमेंट कराते हो तो वहां पे कॉस्ट बढ़ जाता है, ठीक है। जब आप मल्टीपल, जब भी आप याद रखो, जब भी आप मल्टीपल गेम्स इंप्लीमेंट कराओगे किसी एक गेम में, आपकी रिक्वायरमेंट बढ़ रही है, इसका मतलब कि आपका कॉस्ट बढ़ने वाला है। मैं सिर्फ बात करने वाला हूं यहाँ पे सिर्फ teen patti यानी सिंगल गेम की। सिंगल गेम का आपका Development Cost रियल कैश में आपका, अ, 2.5 टू 3 लाख के बीच में जाता है, ठीक है। अगर आप उसमें मल्टीपल गेम डलवाते हो, यानी बल्क में मतलब 6 7 8 9 गेम डलवाते हो, तो वो लगभग आपका 10 टू 15 लाख तक का आपका बजट चल जाता है। देखो दोस्तों, आपको एक चीज़ और मैं बता दूं, ये गेम है, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करना होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करना होता है। रियल प्लेयर के लिए भी बहुत ज़्यादा टफ कोडिंग की जाती है, जिसकी वजह से Development Cost बढ़ता है। ये सभी डेवलपमेंट कंपनी को प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, सिर्फ हमारी फर्म को नहीं, ठीक है। तो इसलिए इसका थोड़ा कॉस्ट बढ़ जाता है। बैकएंड के लिए एक स्ट्रॉन्ग सर्वर होना चाहिए। अगर आप एक डेवलप, अगर आप एक teen patti game डेवलप कराने जा रहे हो तो उसके लिए आप पहले से थोड़ा प्रिपेयर रहो कि आपका Monthly Server Cost भी अच्छा खासा आएगा, 3000, 4000, 5000, 7000, 10000 अगर आपके कम यूजर्स हैं तो। ज़्यादा यूजर्स हैं, ज़्यादा अर्निंग है, मतलब एक अंदाजन मैं आपको बताऊं तो अगर आप 1 लाख रुपए कमा रहे हो तो 25 से 30 40 हज़ार तक आपका सर्वर में चला जाएगा। 30,000 तो मिनिमम है, उतना चला जाएगा आपका। क्योंकि अगर ये यूनिटी में बनेगा तो वहां पे फोटोन सर्वर का यूज होगा, अगर ये फ्लटर वगैरह में बनता है तो वहां पे थोड़ी आप, थोड़ा आपका, जो मंथली कॉस्ट रहता है वो कम हो जाता है, ठीक है। पर जो रियल प्लेयर में प्ले फैब या फोटोन सर्वर यूज किया जाए, अगर आप टेक्नोलॉजी थोड़ा बदल दे रहे हो, यानी नोड का सॉकेट यूज कर ले रहे हो, तो वहां पे और आपका कॉस्ट कम हो जाता है। खैर ये सारी चीजें अगर आप नॉन टेक्निकल हो तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसके लिए आप किसी डेवलपमेंट कंपनी से कॉन्टैक्ट करो या फिर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Contact Number दिया हुआ है। अगर आपको ये समझ में आ गया है कि teen patti game development Cost क्या है, कितना है, सर्वर क्या होता है, सब कुछ समझ में आ गया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर नहीं समझ में आया तो आप हमें कॉल कर सकते हो। वैसे अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।